दोस्तों, चोरों ने बताया था स्वामी विवेकानंद जी को कि उत्तर प्रदेश के Ghazipur mein Ganga के किनारे कुर्था गांव में पवहारी बाबा रहते हैं और उनके चमत्कार को बताया और स्वामी विवेकानंद इस स्थान पर आए और तीन महीने रहे। एक ऐसे संत के दर्शन के लिए, वार्तालाप के लिए उन्हें इस स्थान पर तीन महीने गुजारना पड़ा। विवेकानंद पत्रावली में उन पत्रों का और उसका जिक्र स्वामी जी ने किया है। आइए हम दिखाते हैं, बनिए हमारे साथ और बड़ा आनंद आएगा आपको। यह गेट है जिसे आप देख रहे हैं, श्रीमते रामानुजा जाय नमः, संत शिरोमणि श्री pawari Baba aashram kurtha गाजीपुर। यह गाजीपुर शहर से कुछ मीटर, कुछ किलोमीटर की दूरी पर यह स्थान है। कच्ची सड़क यहाँ तक आपको पहुंचाएगी और फिर आप भीतर प्रवेश करेंगे। आइए हम दिखाते हैं इस स्थान को। और विवेकानंद जी जहाँ रह करके इंतजार कर रहे थे आ, स्वामी पवहारी जी का, उस स्थान को भी हम दिखाएंगे। यह गेट से हमने प्रवेश किया और अपने पत्रों में जिस अशोक के वृक्ष का उन्होंने उल्लेख किया है और पीपल का, वो यही वृक्ष है जहाँ स्वामी जी रह करके इंतजार करते थे कि पवहारी बाबा का आश्रम का, का दर्शन हो जाए। ये वही पीपल है, एक बार हम यहाँ दिखा देते हैं आपको इस पुराने पीपल का। इसे देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना पुराना होगा। बाद में इसका चबूतरा बना, लेकिन आ, पीपल की ताकत कहिए या भ्रष्टाचार आ, का पैमाना कि अखंड खंड हो गया चबूतरा। चलिए, आप कहेंगे हर जगह आप यही दिखाते हैं <laughs> कुछ देखते रहिए, कौन दिखाएगा इसको, किसी न किसी को तो दिखाना पड़ेगा ही। यह राजन शुक्ला जी यहाँ जिलाधिकारी थे। इन्होंने उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में इसका सुदृढ़ीकरण सुंदरीकरण कराया था। और यहाँ कुछ लिखा हुआ है, हम भीतर चलेंगे। वह जेल जैसी दीवालें और वह सुरंग जहाँ चोर पकड़े गए थे उसे भी हम दिखाएंगे। यह लिखा गया है उन्नीसवीं सदी के महान संत पवहारी बाबा। पवहारी बाबा का जन्म जौनपुर में हुआ था। फिर इसका उल्लेख करते हुए कहें अगर बढ़ाएंगे तो लंबा समय लगेगा। और यह सब बता करके आ, आ, बताया गया है कि यहाँ स्वामी जी आए थे, महीनों बाद भक्तों को दर्शन मिलने लगा। स्वामी विवेकानंद मार्गदर्शन के लिए दो फरवरी सन अठारह सौ नब्बे ईस्वी में पधारे और दर्शनों की भूख लिए लगभग तीन मास तक रुक गए। उन्नीस सौ पचपन में विवेक की ज्येष्ठ अमावस्या को गुफा के भीतर हो आहुति बन उनका देहावसान हुआ। ये पवहारी बाबा का है। अब आप भीतर बढ़िए। भीतर बढ़ते हुए हम दिखा रहे हैं, एक तो आश्रम को आप देखिए, यह सड़क कभी बनी थी, अब सड़क उखड़ गई है। और इधर गंगा का किनारा है। पहले गंगा बगल से ही निकलती थी और बाद में गंगा आगे चली गई, या छोटी सी पुलिया बनाई गई है। आगे बढ़ते हुए हम आपको दिखा रहे हैं इस आश्रम के बारे में और भीतर ले चलते हैं, बने रहिए। ऐसे संत के दर्शन के लिए स्वामी स्वामी विवेकानंद आते हैं। और यह है भारतवर्ष में एक बहुत बड़े महात्मा हैं, कुर्था गाजीपुर के सिद्ध संत पवहारी बाबा। अपने जीवन में मैंने जितने बड़े महात्मा देखे उनमें से वे एक हैं। वे एक बड़े अद्भुत व्यक्ति हैं, कभी किसी को उपदेश नहीं देते। यदि तुम उनसे कोई प्रश्न पूछो भी तो भी उनका उत्तर, उसका कुछ उत्तर नहीं देते। गुरु का पद ग्रहण करने में वे बहुत संकुचित होते हैं। यदि तुम उनसे आज एक प्रश्न पूछो और उसके बाद कुछ दिन प्रतीक्षा करो तो किसी दिन अपनी बातचीत में वे उस प्रश्न को उठाकर बड़ा सुंदर प्रकाश डालते हैं। उन्हीं ने मुझे एक बार कर्म रहस्य के बारे में बताया था। उन्होंने कहा, साधन और सिद्धि को एक रूप में समझो, अर्थात साधना काल में साधन में ही मन प्राण अर्पण कर कार्य करो, क्योंकि आ, क्योंकि उसकी चरम अवस्था का नाम ही सिद्धि है। स्वामी विवेकानंद ने कर्मयोग से पृष्ठ संख्या साठ में लिखा है। प्रश्न क्या हुआ है, थोड़ा सा इस पर भी ध्यान दीजिए। प्रश्नोत्तर, स्वामी विवेकानंद, आप संसार में उपदेश करने के लिए बाहर क्यों नहीं जाते हैं? पवहारी बाबा, क्या तुम सोचते हो कि केवल भौतिक सहायता करना ही सहायता करना है? क्या यह संभव नहीं है कि एक मन दूसरे मन की सहायता बिना किसी शारीरिक क्रिया को करे? प्रश्नोत्तर, स्वामी विवेकानंद, आप इतने बड़े योगी हैं तो भी श्री रघुनाथ जी की मूर्ति पूजा और होमादि कर्म क्यों करते हैं? पवहारी बाबा, सभी अपने ही कल्याण के निमित्त कार्य करते हैं, इसी बात को तुम क्यों पकड़े रहते हो? एक व्यक्ति क्या दूसरों के लिए कर्म नहीं कर सकता? ऐसा प्रश्नोत्तर इन लोगों का हुआ है। अब आप भीतर चलिए, और भीतर यहाँ जंगली सुअर भी आते हैं अदा कदा। यहाँ प्राकृतिक रूप से ऐसा वातावरण है, उन पत्रों को भी हम दिखाएंगे। और स्वामी जी ने यह भी कहा है, अपने पत्रों में लिखा है कि यहाँ का जो प्राकृतिक वातावरण है यह बहुत अच्छा है। यहाँ गंगा स्नान तो मैं नहीं कर पाता, काफ़ी ऊबड़ खाबड़ रास्ता है, ऐसे उन्होंने उल्लेख किया है। यहाँ समय समय पर कुछ जनप्रतिनिधियों ने भी अपना योगदान दिया है। ये एक मंदिर है और अब हम बढ़ते हुए चल रहे हैं आश्रम पर। यह जो आप गुंबद देख रहे हैं, वहाँ एक मंदिर है और उस जेल वाली दीवार के पास भी मैं ले चलूँगा।
देखिए, एक स्वामी जी की यह पालकी है जिसे लोग खींचते थे। एक मेला होता था, इसमें कोई आ, इसके पहिया आप देख रहे हैं और यह रथ है, इसको लोग खींचते थे। स्वामी जी इस पर आ, मान करके कि वह बैठ रहे हैं, ऐसी मान्यता थी। मूर्तियों की स्थापना, यहाँ मूर्तियों को लेकर के लोग चलाते थे।
जो जगन्नाथपुरी की रथ यात्रा उसी।
अच्छा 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 अच्छा, चलिए प्रणाम। <laughs> सर हमें दिखाएं आप एक बार।
आइए,
देखिए, अब हम भीतर ले चलते हैं और तीन महीने का कालखंड बहुत बड़ा समय होता है, जहां स्वामी विवेकानंद जी जैसे लोग एक ऐसे संत की साधना के लिए, उनके दर्शन के लिए आते हैं। यह मूर्तियां हैं गुरुजी।
ये पवहारी बाबा की मूर्तियाँ जो है, इन्हीं मूर्तियों की पूजा करते थे पवहारी बाबा जो है।
अच्छा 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 अच्छा,
ये तो हम लोगों के अधिकार में तब आया है जबकि महाराज जी समाधि ले लिए, क्योंकि इसमें सबको प्रवेश नहीं था।
जी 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 जी,
महाराज जी जो है जब इन मूर्तियों की पूजा, इन मूर्तियों के बारे में स्वामी विवेकानंद जी महाराज जी से प्रश्न पूछा था कि आप इतने, हाँ आप इतने जो है बड़े योगी होकर के फिर मूर्ति पूजा करते हैं, रघुनाथ जी की पूजा करते हैं।
हाँ जी हाँ, उसका उल्लेख किया जी। जी जी
तो पवहारी बाबा ने कहा कि क्या सारे कार्य अपने लिए हुए करते हैं, क्या औरों के लिए नहीं किए जा सकते हैं?
जी हाँ जी हाँ।
ऐसा जो है इन मूर्तियों के बारे में ही प्रश्न किया था जो है।
आ, स्वामी जी ने अपने पत्रों में भी इसका उल्लेख किया है समय समय पर, आ, उसे भी हम दिखाते हैं और हमें वह दिखाइए, उनकी चरण पादुका होगी।
हाँ, उल्लेख पत्रावली। ये गुफा है, जिस गुफा में महाराज जी जब ध्यान करते थे।
अच्छा, यह गुफा है जी, एक बार हम दिखाते हैं।
जी जी हाँ, अंदर आइए। ये गुफा है, इसी गुफा में जब महाराज जी ध्यान करते थे तो कई महीने तक इस गुफा में रहते थे।
अच्छा, देखिए यही वह गुफा है जहाँ पवहारी बाबा रहते थे, उसमें से निकलते नहीं थे।
यहाँ तक कि लोगों को जो है आभास होता था बहुत दिनों, छः छः महीने तक, साल साल भर इसमें रह जाते थे, क्योंकि महाराज जी के थे आपको जो है कि ये दरवाजे के भीतर से ही वार्तालाप करते थे, दर्शन नहीं करते थे।
और अच्छा,
महाराज जी के सिद्धांत थे कि फेस टू फेस बात आमने सामने होके नहीं करते थे, और सबको बाबा कह करके और अपने लिए दास संबोधित करते थे।
जी। जी।
यानी कि इस जगत की सबसे छोटी इकाई है सो हम हैं, और सबको बाबा कह करके, यहाँ तक कि सांप, नेवला, चूहा इत्यादि रहते थे, उनको भी बाबा ही कहते थे।
जी हाँ
सांप बाबा, नेवला बाबा, चूहा बाबा। एक बार एक सांप और नेवले का, एक बार जो है सांप और जो है चूहे का वर्णन किया है। स्वामी विवेकानंद जी से वार्तालाप हो रही थी और विवेकानंद जी बाहर बैठ करके सुन रहे थे इनकी बातों को जो है। इसी बीच में अचानक जो है बोलना बंद कर दिए पवहारी बाबा।
जी।
अब विवेकानंद जी भीतर से देख तो नहीं रहे थे, घबराने लगे कि क्या हो गया कि अभी तक अब बोल रहे थे, क्या हो गया, आप बोल नहीं हैं, बार बार मैं बुला रहा हूँ।
जी।
तो अंत में जो है पवहारी बाबा ने कहा कि अरे ऐसा हुआ कि सांप बाबा और चूहा बाबा में लड़ाई हो गई जो है, और चूहा बाबा डर के मारे हमारे आंचल के नीचे छुप गए, सांप बाबा आकर के जो है हम ही को काट लिए।
जी। जी।
कुछ क्षण के लिए परेशानी, अब दोनों आदमी में समझौता हो गया है, हमारे पास बैठे हैं लोग जो है।
हाँ। जी। सांप और चूहे में, नेवले और सांप में
विवेकानंद जी ने भी अपने
जो समझौता कराता था, ऐसे महान संत पवहारी बाबा के निवास स्थान पर, उनके आश्रम पर, उनकी गुफा में हम हैं, जहां वह गुरुजी शुभ शुभ नाम आपका?
ये मूर्तियाँ पुजारी अमरनाथ तिवारी जो है, उन्हीं के हम लोग पवहारी बाबा के बड़े भाई जो है गंगा तिवारी के हम लोग पांचवें वंशधर हैं जो है।
जी। अच्छा, पांचवें वंश वंशज हैं।
जी हाँ।
आ, कोई नंबर बताएंगे आप अगर लोग बात करना चाहें कहीं बाहर से?
हाँ हाँ, हमारा नंबर है आपको चौरानवे पचास चौरानवे पचास इकहत्तर छियासी जीरो एक जो है, ये नंबर है बी एस एन एल का जो है।
जी। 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 अगर लोग पूछना चाहेंगे तो आपसे कब बात करेंगे जब आप खाली रहें?
अब पूजा पाठ करते हैं वही सुबह जो है चार बजे से लेकर के जो है छः सात बजे तक जो है अपना कार्यक्रम चलता है, उसके बाद तो फिर सब समय में।
जी। अगर रात को आठ बजे से नौ बजे करें तो आप
हाँ हाँ मिल जाएंगे जो है उस समय जो है।
हम नंबर डिस्क्रिप्शन में डालेंगे। और अब हम आपको दिखाते हैं वह जेल जैसी दीवार जहां रहते थे पवहारी बाबा, और वह पांडुलिपियां भी हम दिखाएंगे। वीडियो लंबा हो रहा है इसलिए दो पार्ट हम करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। आ, मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandey से, और दिखा रहा हूं वह स्थान और उन चोरों के बारे में भी हम बताएंगे।